आज का हमारा टॉपिक है चरक सिद्धी स्थान का दित्य अध्याय पंच कर्मिय सिद्धी सबसे पहले इसमें है हमारा चार नंबर श्लोक से देखिए यहां पर बिताया गए चिकित्सा के योग्य कोन है जिनके चिकित्सा आपको नहीं करनी चाहिए वो कौन है चंड जो बहुत जादा चंड होता है मतलब बहुत जादा एंग्री हैं क्रोधित हैं जो सहसी को जो जादा सहस करने वाले हैं भीरू जो डरपोक हैं क्रित अगन है मतलब जो आप कुछ भी प्रोसीजर उनका कर रहे हो उनको लाब मिल रहा है लेकिन कोई आपको जताएंगे नहीं ऐसा क्रित अगन है जो व्यग्र यानि व्यग्र का मतलब एक ही जगा पे स्थिर नहीं है जिनका मन आप कुछ बोलते हो वो सुनने रहे स्थिर कभी कुछ एसे सद्ध राज विष्ट जह द्वेश्टा सद्ध मतलब अच्छे हैं जो राजा वर विश्ट उनसे द्वेश करते हैं और शौक से पीडित हैं याद अध्याओ मतलब जो घगवान को नहीं मानते मिंस नास्ति, मुमूर्श्यू मिंस जो मरनासन है अभी मरनेई वाले है, फिर उनकी चेटसा करने का फायदा नहीं है ना, तो मुमूर्श्यू है वहीना करनेश्च ये जो सामग्रियों से हीन है वैری वैद विदग्दो वैरी मतलब जो शत्रू है वैद विदक्द हैं मतलब वैद्द ने होते हैं अपने को वैद्द समझने वाले हैं अगर और श्रदाहीन सूशंकितह भिषजाम अवेधश ने उक्रमाद भिषजक विदा यानि यह यह हैं ऐसे पेशेंट रेंड गुणा वाले जिनका चिकित्स आया रेटमेंट आपको नहीं करना चाहिए नेक्स आईए आठ नंबर श्लोक में एट नंबर श्लोक फस्ट लाइन से आप देखे ध्यान रखे जो हम वर्ड बोल रहे हैं उनको आपने हाइलेट करना है यहां बताएगे है वमन के अयोग्य विक्ति सबसे पहले आप हाइल शुदित कर्म भार आदव हत मैथुन अध्यन व्याम चिंता प्रसक्त क्षाम गर्भिनी को हाइलेट कर लीजी गर्भिनी सुकुमार सम्वरित कोष्ट यह तीन आपने हाइलेट किये गर्भिनी सुकुमार सम्वरित कोष्ट और इसी लाइन में देखना दुष चर्दिनों उर्द रक्तित को आपने हाइलेट कियो, उर्द रक्तित में आप वमन नहीं कराते हैं, परसक्त छर्दी उर्द वात, अस्थापित है, अनुवासित है, फिर हाइलेट करना हर्द्य रोग, उदा वर्त और मुत्रागात को. हृद्य रोग का पेशन्ट है उदावर्त का पेशन्ट है मुत्रा घात का है उसको आप वमन नहीं कराते फिर है पलीहा, गुल्म, उदर अश्ठीला उरोप घात तिमिर को हाइलेट कर लीजी तिमिर में भी आप वमन नहीं कराते सिरह, शंक, करण, अक्षी, शुलारत है वमन के अयोग्य है नेक्स्ट है अभी नौ नंबर शलोक में बोला कि यह जो अभी आपको उपर बता दी कि वमन इनमें कॉन्टा इंडिकेटिड है तो वो reason क्या है उसका कॉन्टा इंडिकेटिड क्यों है यह पूछा ऐसा एक्जाम में आता नहीं है करके आप एक बर थर्ड लाइन देखना फिर भी थर्ड लाइन लास्ट गर्भिनी को क्यों नहीं कराते है क्योंकि गर्भ के व्यापत हो सकते है आम गर्भ है यानि abortion जो होता है वो हो सकता है दारुण रोग प्रापती यानि दारुण रोग हो सकते है उसको next line में देख़े यानि उपर से जो हमारी fifth line है उसमें देख़े संवरित कोष्ट लिखा है highlight करना इसको संवरित कोष्ट जिसका कोष्ट संवरित होता है narrow है संकुचित है कोष्ट उनको भी आप वमन नहीं कराते हैं क्यूं क्यूंकि दुष छर्दिनों अती मात्रम प्रवाहन दोशा क्या दुष छर्दिनों यानि इनमें वमन कठिंता से होता है समरित कोष्ट वालों को इसलिए और क्या प्रवाहन दोशा इनको प्रवाहन करना पड़ता है training करनी पड़ती है वामेटिंग करने के लिए सम उत्कलिष्टा अंता कोष्टा जयांते अंता हुशर्प इस वज़े से क्या होगा? दोश उत्कलिष्ट हो जाते हैं और कोष्ट के अंदर क्या उत्पन होगा? विसर्प उत्पन हो जाएगा संभम जाड्यम वेचित्यम मरंधं वा संभम हो सकता है संभरिद कोश्ट को आपने हाइलेट करके next line में हाइलेट करना विशर्प संभ जाड्य फिर आप देखे नीचे से third line है जो नीचे से third line इसमें आरता दाम तीवरितर शूल प्रादुर भावे तिमिर में देखना तिमिर आरता नाम जो तिमिर से पेड़ी घंको क्यों नहीं वमन कराते तिमिर अतिवरिद्य उनका तिमिर और ज़्यादा बढ़ जाता है वमन करने से ऐसा कहा गया फिर है हमारा राइट पेज पे देखिए शेशास्तू वम्म्य विशेशास्तू अब शेश जो ये रहे गए जिनको वमन आप करा सकते हैं वो कौन से हैं पीनस है कुष्ट है नव जवर राजजिक्ष्मा का स्वास गल गरह गल गंड शलीपद मिहें मंद अगनी विरुद अजीन अन विसूचिका अलसक विशगर पीत दस्ट विदग अध्यशोनित पित को आपने हाइलेट किया अध्यशोनित पित अगर किसी को है तो आप पमन कराते हैं फिर पित प्रसे कह दुरनाम लास अरोचक अविपाक दुरनाम हम अर्ष को बुलते हैं अविपाक अपच्च अपरस्मार उनमाद अतिसार शोफ पांडू रोगा मुक पाक दुष्ट स्तन्यादि स्लेश्म व्यादी विसेशन महारोग अध्याय योकताष्य यानि महारोग अध्याय में जो सलेश्म जव्यादियां कही गई है उनमें भी आप करा सकने हैं इतेशु ही वमनम परधान तम इतियुक्तम इनमें वमन परधान है क्यों केदार सेतू भेदे शाली आद्यो शोश विनाशवत ये उपमा दी गई है वमन कराने के लिए ये जैसे जो जहां अंदर फसल लगी हुई है मतलब एक एरिया है खेत में जहां पर फसल लगी हुई है पानी भरा हुआ अगर आप बान तोड़ दोगे मतलब पानी को निकाल दोगे तो उसमें होने वाली जो धान आदी जो भी फसल आपने लगा रखे वो सूख जाती है उसी प्रकार वमन द्वारा दोशे को निकालने प पेज के टॉप पर एक तीज लिखे लिखे हृद्य रोग हृद्य रोग प्लीहा गुल्म उदर हृद्य रोग प्लीहा गुल्म उदर तिमिर तिमिर और मुत्रा घात इनके आगे रोग करके लिखे वमन और क्रॉस कर देजिए मतलब इनमें वमन नहीं कराते विरेचन को टिक कर देजिए वमन इनमें नहीं कराते हैं तो क्रॉस की आपने और विरेचन करा सकते हैं तो टिक किया है पूछेंगे ना आपसे जैसे अगर कोशन आ जाता है कही बा एक लिखी यहां पर नव जवर, यह star लगा के लिख लिजएगा, नव जवर, एरू करके लिखना woman पर टिक कर दीजए, मतलब, नव जवर में woman करा सकते हैं, विरेचन के आगे cross कर दीज़, विरेचन नहीं कराते नव जवर में और सेकेंड लिखे ज्वर एरो कर के लिखी Prabir schedule पूछे तो ज्वर में विरेचन लेकिने नव ज्वर की कंदेशन में विरेचन नहीं कराते वमन कराते नंव ज्वर की कंदेशन में इलेवन नमबर श्लोक में इलेवन नमबर श्लोक क्या है विरेचन के अयोग्या बोले तो अविरेच चास्तू जिनको विरेचन आपने नहीं कराना कौन से हाइलेट कर लिजिए सू भग, क्षत गुद, मुक्त नाल सू भग, सू कुमार है जो कुषत गुद, जिनकी गुदा में कुषत हुआ हुआ है मुक्त नाल का मतलब क्या आता है जो स्फिंटर है वो लूज हो गए है क्या होता है, हम जो भी डिफिकेशन का अपना प्रोसेस है थोड़ा वोलेंटरी है न, इसको कंट्रोल कर सकते हैं लेकिन मुक्त नाल अगर स्विंटरी लूज हो गया है तो हम होल्ड नहीं कर पाएंगे वो जो डेफिकेशन का एक्ट होता है उसको तो सूभग, शत्त, गुद, मुक्त नाल, अदो भाग, दरक्त, पित्त, यहां तक आपने हैलेट किया अधोरक्त पित्त वाले को विरेचनी कराते हैं फिर है विलंकित, दुर्बल, इंड्रिय, अल्प, अगनि, निरूड, कामादी, व्याग्र, अजीड, नव, जवर, मदात्य, आधमान, शल्य, अर्दित, अभिहत, अतिस, निग्द, अति, रुक्ष, दारुन, कोष्ठ, क्षत आश्देश्च, गर्भिणे अंता, शत्त से लेके गर्भिणी जिसके अंतमिया, मतलब वमन में जो अयोग्य आपने पढ़े?" शत्त से लेके गर्भिणी कराते हैं नेक्स्ट है भगंदर उदर अर्ष को आपने हाइलेट किया फिर व्रद्न प्लीहा गुल्म अर्बुद गलगंड गरंथी विसूचि का अलसक मुत्रा घात क्रिमी कोश्ट को हाइलेट कर लिजी क्रिमी कोश्ट है जिसको उसको विरेचन कराते हैं फिर विसर्प प पार्शे उशूल उदावर्थ को आपने हाइलेट किया उदावत जहां पे आपने भी लिखा है ना पिछे मतलब पिछले वाले पेज पे की वमन के योग्य और विरेचन के जो योग्या मतलब वमन जिन में नहीं कराते और विरेचन जिन में कराते हैं यह जो लिखे हरुद् प्लीहा, गुल्म, उदर, तिमिर और मुत्रगाद, इनमें उदावर्थ भी एड़ कर लीजी, उदावर्थ नेक्स्ट, नेतरस्य, दाहा, हृद्य, रोग, व्यंग, नीलिका, नेतर नासिक, अस्य, श्रवणम, हलीमक, श्वांश, कास, कामला को आपने हाइलेट किया, थर्ड लाइन में, कामला पिर अपच्य, अपस्मार, उनमाद, रक्त, योनि, रेतो, दोश, तैमिर्य को आपने हाइलेट किया, तिमिर्य, और रोचक, और विपाक, छरदी को हाइलेट किया, छरदी में आप विरेचन कराते हैं, श्वाथू, उदर विसफोट आदे, पित व्याधी, विशेशन, मह रोग अध्याय योकतास, यानि जो महा रोग अध्याय में पित व्याधियां बोली हैं, उनमें भी आप कौमनली क्या विरेचन करा सकते हैं, ए तेश्यू ही विरेचनम, परधान, तमम, इतियुक्तम, अगनी उप्षमने, अगनी ग्रहवत, इसके लिए उपमा क्या बोली ह तो घर भी जलना बंद हो जाएगा, उसी परकार जब आप विरेचन के द्वारा अगनी में पित को निकाल देते हो, तो उससे होने वाले दोश भी शिगरी शान्त हो जाते हैं, नेक्स्ट हमारे यहाँ पर बताया गया 14 नमबर श्लोक में, निरू वस्ति के योग्या रोग अल्प अगनी है, अल्प अगनिया कलांतह, अती दुरबल, क्षुत, त्रिशन, श्रम, श्रम, इन से पीडित, अती क्रिश है, भुक्त भक्त को आपने हाइलेट किया, अभी अभी जिसने खाना खाया है, उसको आप निरू बस्ति नहीं देते, पी तो अधकम, पानी पिया है, अभी उसको भी नहीं देते, अती विरिक्त, विरेचन जिसको कराया हुआ हो, नस्त, कर्म, क्रुद, नस्त, जिसको भी कराया है, क्रुद है, भीतम है, मत, मुर्चित, प्रसक्त, छर्दी का अपने हाइलेट किया, जिसको कॉंटिनियूसली, वॉमिटिंग हो रही है, स्वास कास हिक्का इसको हाइलेट कर लेजिए बद्र चिद्रोदर और दकोदर ये उदर रोग हैं जिनमें निरुवस्ति नहीं देते आधमान अलसक विसूजिका आम प्रजाता अत्रीस आरम मदू महें और कुष्ठ आरता को आपने हाइलेट किया मदू महें और कुष्ठ आरता कुष्ठ से जो पेड़े थे हैं तो अनास्थाप्यस्तु में आपने अजीर्ण भुक्त भक्त पीत ओदकम प्रसक्त छर्दी बद्र चिद्रोदर दकोदर और मदू महें और कुष्ठ आरता ये इसको हाइलेट किया है नेक्स है हमारा पंदरा नमबर श्लोग 15 नमबर श्लोग इसमें आप देखें नीचे से से किन लाइन है जो नीचे से से किन लाइन 15 नमबर श्लोग में यहाँ पे बस्ती प्रणान हिंसित यह छोट दीजिए यहां से हाइलेट करना अल्सक विसूची का आम प्रजाता अतिसारी नाम आम कृतो हो दोशा यह आपने हैलेट किया यह जो अल्सक है विसूची का है आम दोशा या प्रजाता मतलब सूती का रोग है या आम अतिसार रोगों से पीडित विक्ति को निरूबस्ती नहीं देनी चाहिए क्यों क्यूंकि आम कृतो दोशा ये आम दोश को बढ़ा देता है और इसलिए मतलब इनको निरूबस्ती नहीं देनी चाहिए फिर राइट पेज पे हमारा बोले गए है निरूबस्ती के योग यकिन को करानी चाहिए तो मोसली जब आता जवादिया उसमें तो कराएंगी आप इसमें है शेश्यस्तू अस्थ आपके विशेश्यस्तू सरवांग ये कांग कुक्षी गत्रोग है वात वर्च मुत्र शुक्र संग शुक्र संग है तो भी आप निरूबस्ती देते हैं बल वर्ण मास रेतस अंग सुक्ती क्रीमी कोष्टे को आपने हाइलेट किया क्रीमी कोष्ट में और लास्ट में इसी लाइन में हाइलेट कर लिजे हृद्य रोग भगंदरो भगंदर में और फिर जुवर को आपने हाइलेट किया थर्ड लाइन में जुवर थर्ड लाइन लास्ट में ही देख जैसे क्या करते हैं वनस्पति जो होती है पेड़ पौदे जो भी है उनकी अगर आप मूल को काट दो तो वनस्पति क्या हो जाती है नस्ट हो जाती है उसी प्रकार अगर आप रोग के मूल कारण को ही नस्ट कर दो मतलब वायू को बोला गया तो उससे होने वाले रोग जो है वो स्वम ही शान्त हो जाएंगे फिर है हमारा स्तारा नंबर श्लोग में अनुवासन के आयोग्या जिनको निरुहू नहीं देनी चाहिए उनको अनुवासन भी नहीं देनी चाहिए लेकिन कुछ स्पेसिफिक यानि विशेश पॉइंट है ऐसे को आप अनुवासन भस्ती नहीं जो है वो देते मतलब क्या होता है हमारा पेशन ने खाना खाया मतलब खाना खाने के जस्ट बाद आप देते हो अनुवासन भस्ती उसको और निरुवासन भस्ती कब देते हो मतलब अभुक्त भक तवस्ता में मतलब उसने खाना नहीं खाया औना चाहिए तबी डिसेंट खाना पच गया हो जैसे सुबा अगर खाया था तो आप शाम को देदो निरूबस्ती कि कितना पच गया हो उसका खाना इसलिए बोला गया और रात को उसने खाना खाया तो सुबा उटके निरूबस्ती देदो इस अब अन्वाशन के बताइबें विशेश हैं तुकष में बत्याः के पडANT प्रजाइप्सेयों लेकिन और रुक्ष तिक्षन अगनी जिनका शरीर रुक्ष है अगनी तिक्षन है केमल वाताइब जियों से पेड़ित हैं वो अनुवासन के योग्यों हैं और एतेश्य अनुवासनम प्रधान तमम इतियुक्तम मूले द्रुम प्रसेक वत को आपने हाइलिट के जैसे विक्ष की मूल में अगर आप जल डालते हो तो क्या प्रसेक पत्ते अच्छे मतलब जो फल फूल है वो गूगने वाले होंगे इसी प्रकार अगर आप अनुवासन बस्ती देते हो किसी को तो वो बल देने वाला होता है उसके श्रीर को बढ़ाने वाला होता है ऐसा कहते हैं नेक्स से 20 नंबर श्लोक में यह जो उपमा है न यह आपको ध्यान रखनी है थोड़ी कौन सी जो उप गया बोला नस्य की आयोग्या अशिरो विरेचन आयस्तू अजिर्णा भुक्त भक्त पीत्स नहें मद तोय पातू काम सनात शिरा पानी पीने की इच्छा हो जिसकी मद्य पीने की इच्छा हो सनात शिरा सिरसे सनान क्या हो जिसने यह सनातू काम यह सिरसे सनान की इच्छा ह नव जोर को आपने हाइलेट किया नव जोर में आप नस्य नहीं देते शोख अभी तपता विरेका अनुआसिता जिनको विरेचन अभी दिया हो अनुआसन अभी दिया हो गर्विनी है नव प्रतिशाय है और दुर दिने चाहिते है और दुर दिन में नस्य नहीं देना चाहिते नस्य के अयोग्या फिर आप देखे राइट पेज है जो हमारा 21 नमबर श्लोक की एज एक्स्पिलनेशन लिखी है इसमें आप देखे उपर से 13 नमबर लाइन है हमारे नव जोर वेशोक से पेडित विक्तियों में शिरो विरेचन देने से बड़ी हुई उश्मा नेतर नाडियों का नुसर्ण करती है और तिमिर वेजवर की विरिध्धी कर देती है यहां तक आपने हाइलाइट कर लीजिए विरेचन के बाद शिरो विरेचन देने से वाईउ इंद्रियों का नाश कर देती है आपने हाइलाइट करने वाईउ को और अनुआसन बस्ती देने के बाद अगर शिरो विरेचन दिया तो परकूपित हुआ कफ तो वाईउ कब होगी विरेचन देने के बाद जब आप शिरो विरेचन देते हो अनुवासन देने के बाद शिरोवरेचन करते हो तो कफ सिर में भारीपन, खुझली और क्रीमी रोगों को उत्पन करता है यह आपने हाइलेट किया फिर देखी गर्भिनी स्थिरी में अगर आप शिरोवरेचन देते हो तो गर्ब को जकर देती है, उसके बालक को काना, कोणी, पक्षागात से पेड़िद, पिट सर्पियानी पंग उत्पन करेगी, फिर next line छोड़के उससे next में देखना, दुर दिन में नस्या देने से हाइलाइट करना, दुर दिन में नस्या देने से शीर्त दोश के कार्ण, प तो उर्ज जत्रूगत जो रोग है, मोसली उनमें शिरोविरेचना आप देती ही हो, तो आप इस लोग में फोर्थ लाइन में देखिए, फोर्थ लाइन, उर्ज जत्रूगत जो भी रोग हैं, वात आदी विकारा, उर्ज जत्रूगत वात अज विकार जो भी हैं, उनमें म उसली कराया जाता है और लास्ट लाइन में देखना है इसके लिए उकमा क्या बुली मुझ आदी इशिका मीव आसकता केवल विकार करम दोशम अपकर्शती यानि जो सिरो परदेश में रोग उत्पन जो हो रहे हैं उनको नसे इस प्रकार दोशों को दूर कर देता है जैसे मुझ से सीख को बाहर निकाल दिया जाता है जो सरकंडा होता है देखा हो आपने तो उ ऐसे ही ये जो शिरो विरेचन है ये क्या करता है हमारे उत्तमांग मतलब सिर से क्या करेगा दोशों को खीच के बाहर निकालने वाला होता है विमर्श में देखिया आप इसके विमर्श में नीचे से फोर्थ लाइन नीचे से फोर्थ लाइन उसमें देखे लिखाया highlight किया वागवट बोलते है कि नासा ही सिर्सद्वारम शिर का द्वार किसको बोला है नाशिका को बोला है तो जो सिर्मे होने वाले जो भी व्यादिया हैं उनको आप नस्या से treat कर सकते हैं ऐसा ट्विंटी थी नमबर श्लोक में हाईलेट करना प्रावरड शर्द वसंतेशू ये आपने हाईलेट किया प्रावरड शर्द वसंतेशू इनमें आपको नस्यत देना चाहिए अत्यकाईशू, रोगा, नावनम, कुरियात मतलब अत्याays emergency condition है तब और प्रावर्ट शर्द वसंतेशु तब आप देते हो नस्य, कृत्रिम गुणो उपधानम, फिर हाइलाइट के लिजिए गृष्म के पूरवाहनम, गृष्म रितु में अगर देना पड़े आपको तो पूरवाहन में देते हैं, शीते मद्याहने, अगर ठंड में देना में देना भी पड़े, तो टाइम क्या होना चाहिए, वो आपको याद रखना है, नेक्स्ट है हमारा देखिए, तत्र शलोका करके जहां पे लिखा, तत्र शलोका, तो इसमें थर्ड लाइन में देखिए, उत्पद्देथी सा अवस्थाम देश काल बलंप्रती, यस्याम कार्यम औ कार्यम स्यात कर्म कार्यम चवर्जितम, छर्दी, हृद्य रोग गुल्मा नाम वमनेश्यू चिकिच्चिते, अवस्था प्राप्यम निर्दिष्टम कुष्ठी नाम बस्ति कर्मचः, यहां पे क की गई है, तो आपको मेबी यह लाइन लिखके दे, CCRS में एक बड़ी कोश्चन आया हुआ था, जो थर्ड लाइन है ना, उत्पद्देथी सा अवस्था, देश कालम बलंप्रती, ऐसे करके, या फिर यह जो है हमारा, जो इस तत्र श्लोका करके, लास्ट लाइन है ना, ब अध्यात्मीक चिकित्सा, नैश्ठी की चिकित्सा, आवस्थी की चिकित्सा, या फिर देविक चिकित्सा, तो आवस्थी की चिकित्सा यहां पर बताई गई है, मतलब यहां पर बता दिये, यह जो भी पंच कर्म हैं हमारे पांचो कर्म उन में योग्य और योग्य क्या है तो अब ये बोलते है कि जो वैद्ध है बुद्धिमान उसको अपनी बुद्धी की अकॉर्डिंग विचार करना चाहिए मतलब जो देश है काल है बल उसकी अकॉर्डिंग करना चाहिए आपको क्योंकि कहीं बार क्या होता है हमें वर्जित करम भी करना पड़ता है और जिन में नहित है मतलब कि जैसे आपको बोला कि आप उदावर्थ में वमन करा नहीं सकते और विरेचन करा सकते लेकिन ऐसी भी कंडिशन हो सकते है कि आप विरेचन नहीं करा पाओ पेशन को क्या पता आपको वमन ही कराना पड़े तो बोला है इनोंने कि जो बताया हुआ कर्म है वो क्या पता आपको छोड़ना पड़े जो वर्जित है वो करना पड़े ऐसा अवस्था के कॉर्डिंग बताया जैसे समान्यता जो छर्दी है, हरिद्य रोग है, गुल्म है highlight कर लीजिए इस लाइन को जो हिंदी एक्स्प्लिनेशन दी विए ना, उसमें देखिए एट्स लाइन में जैसे समान्यता है, यहाँ पे छर्दी लिखा आप छर्दी लिख लीजिए जैसे समान्यता है, छर्दी highlight करना हरिद्य रोग गुल्म है, इन में वोमन नहीं कराया जाता किन्तु इन रोगों की जब आप छिकित्सा पढ़ोगे चिकित्सा स्थान में तो वहाँ पे वमन का विधान भी बताया गया तो समान्यता कुष्ट रोगी से, कुष्ट से जब पीड़ करने बस्ती कर्म नहीं करते, लिकिन्तु कुष्ट की जब आप छिकित्सा पढ़ते हो तो कुष्ट से पिड़ित व्यक्ति को निरूवस्ती देने का भी विधान है तो आवस्ती की चिकित्सा है, आवस्ता की अकॉर्डिंग आपको देखना है कि आपका पेशेंट है, किस तरीके से सिम्टम है उसको क्या उसके दोश है, उनके अकॉर्डिंग आप चीजें जो बताई गई है उनको कम भी कर सकते हो और कुछ चीजें उनको बढ़ा भी सकते हो ऐसा वो लगना तो हमारा सेकिंड चैप्टर कंप्लीट होता है